नमस्कार दोस्तों, मैं गौरव पांडे आपके अपने ऑनलाइन संस्था target_with_alok में आपका स्वागत करता हूँ और आशा करता हूँ कि आप स्वस्थ होंगे, जहाँ भी होंगे सुरक्षित होंगे और अपनी सेहत का ध्यान रख रहे होंगे। उससे ज़्यादा मैं इस बात का आशा करता हूँ कि आपकी जो होली है वो बढ़िया बीती होगी। उठ जाइए, होली अच्छे से बीती होगी, ठीक है। तो त्यौहार था, जो लोग होश में है अच्छी बात है, जो नहीं है उनके लिए भी बहुत अच्छी बात है, वो दुनिया के इस मोह माया से मुक्त होंगे। तो आशा करता हूँ यह त्यौहार आपके जीवन में रंग भरा रहा होगा और आगे भी रंग भरता रहेगा। लास्ट क्लास की अगर हम लोग बात करें तो लास्ट क्लास में हम लोग डिस्कशन कर रहे थे किस पे, हड़प्पा सभ्यता पे, जहाँ पर हमने आपको सभ्यता और संस्कृति के बीच में डिफरेंस बताया था कि सभ्यता क्या होती है, संस्कृति क्या होती है, सभ्यता कैसे <clears throat> नष्ट होती है, उसके नष्ट होने से संस्कृति नष्ट हो जाती है, संस्कृति का एक स्थायित्व हो जाता है, एक स्थिरता हो जाती है, दृढ़ अवस्था ले लेती है, तो वो सभ्यता में कन्वर्टेड हो जाती है। अब बात करते हैं हम हड़प्पा सभ्यता की। <clears throat> देखिए, सब किसी भी सभ्यता का जो विकास होता है, ठीक है, मेरी बात समझिएगा, किसी भी सभ्यता का जो एकदम इंटरेस्टिंग में पढ़िएगा, आज, आज अभी बेसिक पे चलेंगे, ठीक है। हड़प्पा सभ्यता, एक चीज और आप लोगों को मैं कहना चाहता हूं कि जैसे कुछ लोग हैं जिनको फोबिया है डेट की, कि सर सारी डेट लिखाइए, सारी डेट लिखाइए, आप कब पैदा हुए वो भी लिखा दीजिए। तो उनसे मैं ये कहना चाहता हूं कि कभी भी डेट पर हम डेट लिखवाएँगे, जो डेटें इंपॉर्टेंट है वो हम आपको लिखवाएँगे, जो इंपॉर्टेंट नहीं है ना उनको नहीं लिखवा पाएँगे, ठीक, लिखवा पाएँगे नहीं मतलब लिखवाएँगे ही नहीं। हाँ, हमको पता है कि आपको याद रहता है कि सत्रह को मुलाकात हुई थी, फिर तीन महीने बाद इस कलर के कपड़ा पहन के आई थी तुम, मैं कलर, वही याद होता है, बाकी डेट नहीं याद हो पाएगा, ठीक है। तो जो इंपॉर्टेंट डेट है वो मैं आपको पढ़ाऊँगा और डेट के पीछे मत भागिएगा। किसी भी घटना के क्रम को अगर आप याद रखेंगे तो डेट ऑटोमेटिक आपको याद हो जाएगा। अब हड़प्पा सभ्यता है, ठीक, <clears throat> भाई जमीन के नीचे दफन है, कोई ना कोई जानकारी देगा तभी तो पता चलेगा। अब जैसे मान लीजिए मैं हूँ, मर गया, जमीन के नीचे दफन हूँ, मैं मर चुका हूँ, ये सौ साल डेढ़ सौ सौ मतलब ये सौ डेढ़ सौ तो बहुत बात की बात कर रहा हूँ, सौ दो सौ साल तो बहुत बड़ी बात कर दे रहा हूँ, दो तीन साल बाद भी ये पता चलेगा कि मैं जमीन के नीचे धंसा हूँ, जब कोई बताएगा तभी तो। आए, कोई पूछेगा कि गौरव पांडे कहाँ दफन है, ए भैया वह वहीं दफन है।
मतलब जो चीज जमीन के नीचे दफन हो गई है उसको बारे में कोई ना कोई जानकारी देगा। जब कोई ना कोई उसके बारे में जानकारी देगा तभी हम उसके बारे में जानेंगे। ऐसा तो है नहीं कि सपना टूटा है, दिल रूठा है, हम सपने में देख लिए जमीन के नीचे कुछ है और सब वह फावड़ा लेके चालू खचाखच खचाखच खचाखच, ऐसा तो है नहीं। तो हुआ क्या था कि हड़प्पा के पहले में सबसे पहले जानकारी जो दिए थे वो चार्ल्स मेंसन साहब ने दिया था 1826 में। इनको कुछ ऐसे अवशेष मिले थे जमीन के नीचे, मतलब उस समय कोई मकान उकान बन रहा था तो इनको बेड़ा महसूस हुआ। बर्नेट ब्रदर तो बाद में आएंगे, बर्नेट ब्रदर तो रेलवे लाइन के समय आएंगे, ठीक है, जब अठारह सौ तिरपन के रेलवे लाइन वाला शुरुआत होगा डलहौजी में, वो बाद में आएंगे। तो इनको कुछ मिला, जैसे मान लीजिए कि हम लोग कभी बगिया में जाते हैं या कभी बारिश हो जाती है, खूब बारिश हुई रहती है, कहीं दलदल होता है, केहचा होता है, तो हम लोगों को कुछ गिरा मिल जाता है। ये नहीं कह रहा हूं पुरानी चीजें, नई चीजें, चाहे क्योंकि बिछिया गिरी हो, चाहे क्योंकि डुप्लीकेट गोल्ड सोने की चेन गिरी हो, मिल जाती है कि नहीं, तो हम उसको उठा के सोचते हैं ना, यार ये सोने का है कि सिटी गोल्ड है, पता नहीं किसका है, कहाँ का है, कितना पुराना है, सोचते हैं। उसी हिसाब से चार्ल्स मेंसन को सबसे पहले जमीन के नीचे कुछ चीज मिली 1826 में। इन्होंने इस बात की जानकारी पहुंचाई लोगों तक कि भाई जमीन के नीचे कुछ है। सब इनको बेवकूफ समझ लिए, कहन कि का भाई अभी रात वाला उतरा नहीं है क्या, हाँ मतलब क्या जमीन के नीचे कुछ मिलेगा। अब बेचारे उदास होके चले आए। तो कभी भी पूछा गया कि हड़प्पा सभ्यता की सबसे पहले जानकारी किसने दी, तो हड़प्पा सभ्यता की जानकारी सबसे पहले देने वाले कौन थे, तो वो थे चार्ल्स मेंसन। ठीक, 1826 में चार्ल्स मेंसन ने सर्वप्रथम हड़प्पा की जानकारी दी। यहां पर मैं सिंधु घाटी सभ्यता नहीं लिख रहा हूं क्योंकि आजकल हड़प्पा सभ्यता का प्रयोग होता है और मैंने ऑलरेडी ये विवाद आपको क्लियर कर दिया लास्ट क्लास में, ठीक है। <clears throat> चलता रहा समय ऐसे, धीरे धीरे बीतता रहा। फिर रेलवे लाइन बिछ रही थी उस समय पाकिस्तान में, पहले की रेलवे लाइन गड्ढा करके धसाई जाती थी, ठीक है। तो जब वहाँ पे खुदाई हो रही थी तो बर्नेट ब्रदर को कुछ एहसास हुआ कि जिस ज़मीन के नीचे कुछ है। जब उन्होंने देखा तो बड़े बड़े ईंटें निकले वहाँ से, बड़ा बड़ा ईंटा निकला। तो बर्नेट ब्रदर ने भी इस बात की जानकारी दी, लेकिन उस समय भारत में अंग्रेज़ों का शासन था, डलहौजी था, डलहौजी सबसे कोई मतलब नहीं रखना चाहता था। उसका सिर्फ़ एक सीधा सा फंडा था, साम्राज्य विस्तार करना। अब हुआ 1876। 1876 में एक व्यक्ति आए, उनका नाम था अलेक्जेंडर कनिंघम। अलेक्जेंडर कनिंघम जो थे <clears throat> उनको एक श्रृंगी हिरन वाली मुहर मिली। ऐसे ही जा रहे थे, मिल गई, या ऐसे खुदाई कर रहे थे तो मिल गई। कुछ भी भाई, कोई घर बनाने के लिए खुदाई करता है, कोई पेड़ पौधा लगाने के लिए खुदाई करता है, ये कोई जरूरी नहीं है कि हमें खोजने के लिए ही खुदाई करनी पड़े। तो उनको एक श्रृंगी हिरन वाली मुहर मिली 1876। उन्होंने भी इस बात की जानकारी दी, पर फिर लोगों ने उनकी बात को इंपॉर्टेंस नहीं दिया। जब भारत में करजन आया, ठीक, तो करजन के आने के पहले कनिंघम जी गुजर चुके थे, मेरी बात समझिएगा। तो जब करजन आया तो करजन को जब इस बात की जानकारी हुई कि भाई कनिंघम साहब थे कोई जिनको जमीन के नीचे ऐसी कोई चीज मिली, तो करजन ने कहा कि वाह क्या बात है, दलिद्दर था ही वो, भारत वालों को तो सिर्फ बर्बाद करने के लिए पैदा हुआ था इसे लगता है, ठीक है, बंगाल विभाजन किया, हम लोगों को लूटने के लिए पैदा हुआ, ओ माय गॉड, जमीन के नीचे अगर हम लोगों को खूब सोना मिला, हीरा मिला, हम लोग अमीर हो जाएँगे, ये हो जाएँगे, वो हो जाएँगे, तमाम चीज सोचा। उसने कहा एक काम करो, तो 1903 में उसने कनिंघम की बातों को आधार बनाकर पुरातत्व विभाग का गठन कर दिया। ठीक, किसका? पुरातत्व विभाग का। अब चूँकि कनिंघम ने पुरातत्व विभाग का गठन, ठीक है, अलेक्जेंडर कनिंघम की बातों को आधार बनाकर किया, यही रीजन है कि अलेक्जेंडर कनिंघम को पुरातत्व विभाग का पिता कहा जाता है। ये पूछा जाता है कि <clears throat> मतलब पुरातत्व विभाग का जनक या पुरातत्व विभाग का पिता हम किसे कहते हैं, तो हम अलेक्जेंडर कनिंघम को कहते हैं। पुरातत्व विभाग का गठन किसने किया, तो कर्जन ने। ये विभाग का गठन करना इसलिए जरूरी था दोस्तों कि जब <clears throat> वो लोग खोजने जाएगा कोई इतिहासकार, कोई इतिहासकार वहां पर खुदाई करेगा तो किसी न किसी विभाग के अंतर्गत ही रह के तो करेगा। हाँ, मतलब विभाग होगा वही तो उसको गाइडेंस देगा, कि ऐसे नहीं कि मेरे देश की धरती सोना उगले उगले हीरे मोती उठाए ले फौड़ा कुदाल चल जाए, ऐसा नहीं था। तो यहां पर सबसे बड़ा कॉन्सेप्ट जो आता है कि हड़प्पा के बारे में सबसे पहले जानकारी चार्ल्स मेंसन ने दिया था। उसके बाद पहला पॉइंट, ठीक है, दूसरा पॉइंट ये था कि 1876 में अलेक्जेंडर, भाई देखिए हम नोट्स बनवाते हैं, हम नोट्स लिखेंगे भी, जहां जरूरी नहीं था वहां पे नहीं लिख रहे थे, जहां जरूरी है वहां पे लिख रहे थे, क्योंकि मेरा मानना है, ठीक है, कि जब तक हम अपने हाथ का प्रयोग नहीं करेंगे तब तक हमें सफलता नहीं मिलेगी। जब तक हम पेन और कॉपी नहीं लिखेंगे तब तक हमारे मस्तिष्क का विकास नहीं होता। ऐसे पढ़ने के लिए कोई भी पुस्तक इंसान उठा के पढ़ सकता है, ऐसे पढ़ने के लिए इंसान कहीं भी पढ़ सकता है, पर जब एक बार खुद लिखना स्टार्ट कर देंगे तो खुद के व्यक्तित्व का विकास धीरे धीरे होने लगेगा। तो 1876 में अलेक्जेंडर कनिंघम नामक व्यक्ति को एक श्रृंगी हिरन वाली मुहर प्राप्त हुई। ठीक, एक श्रृंगी हिरन कहने का मतलब एक सींग वाला हिरन। जब इस बात की जानकारी कर्जन के आगे पीछे जिसको लॉर्ड लगाना है लगा ले, हम नहीं लगाते हैं, ठीक है। जब इस बात की जानकारी कर्जन को हुई तो उसने 1903 में भारत में पुरातत्व विभाग का गठन किया। ठीक, तो जो भारत में पुरातत्व विभाग का गठन हुआ है वो किसकी बातों को आधार बनाकर हुआ है? तो अलेक्जेंडर कनिंघम को। ठीक है, तो यही कारण है, यही कारण है अलेक्जेंडर कनिंघम को कनिंघम को पुरातत्व विभाग का पिता कहते हैं। ठीक, जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लीजिए। ठीक है, चलिए। अब कोई आपसे अगर ये पूछे कि पूछा भी जाता है विविध के रूप में कि इस समय भारत का पुरातत्व विभाग का मुख्यालय कहाँ है, तो आप हो सकता है पट्टा से कहने कलकत्ता, लेकिन इस समय चेंज हो गया है। भारत के पुरातत्व विभाग का मुख्यालय नई दिल्ली में है, ठीक है। और किसी ने पूछा कि उत्तर प्रदेश के पुरातत्व विभाग का मुख्यालय कहाँ है, तो हमको पता है कई लोग कहेंगे लखनऊ। भाई हर चीज लखनऊ में नहीं होगी, उत्तर प्रदेश में और भी जिले हैं। तो भारत के पुरातत्व विभाग का मुख्यालय दिल्ली में और उत्तर प्रदेश के पुरातत्व विभाग का मुख्यालय आगरा में है, याद रखिएगा। अब हड़प्पा की तो जानकारी हो गई भाई कि जमीन के नीचे है, ठीक है। अब जमीन के नीचे है तो अब इसका उत्खनन करना है, इसकी जानकारी हो गई। लेकिन यहां पर जो लोग थे जिन्होंने सभ्यता का विकास किया, वो लोग आए कहां से, ये सबसे बड़ा सवाल। जैसे भाई मान लीजिए कि मैं भाई सुल्तानपुर का रहने वाला हूं, एज मतलब बताता हूं, लेकिन आजकल लोग मुझे इलाहाबादी कहते हैं। क्यों? क्योंकि मैं यहां रह रहा हूं काफी समय से, मैं यहां के लिए कुछ कर रहा हूं, यहां के लोगों को डेवलप कर रहा हूं, ठीक है। तो भारत के कुछ लोग तो जरूर थे भाई, नहीं होते तो फिर बस्तियां कैसे बनती जो भारत में पहले बन गई थी, या तमाम चीजें जिनका इस्तेमाल हो रहा था वो कैसे थे। लेकिन उसके बाद भी यहां को जो हड़प्पा सभ्यता का उदय हुआ वो विभिन्न महाद्वीपों से विभिन्न जातियों के कारण हुआ। सारे नहीं जानने हैं, कैस्केड फैस्केड कैक्सक वैक्सक, ये तब उतना नहीं जानना है आपको, ठीक है। आपको क्या किसी को नहीं जानना है, मेरी बात समझिए। अब वो जातियां जो हैं वो अलग-अलग देश से आई, भारत में रही। मैं बहुत बड़ी बात बता रहा हूं और अपनी खैर हर क्लास में बताता हूं, ठीक है। जो यहाँ पे नए जुड़े हैं, मैं फिर से कह रहा हूँ, हर क्लास में शायद मैंने इतनी बार कभी भी नहीं कहा होगा, मैं पिछले दो ढाई साल से ऑनलाइन जुड़ा हूँ, ठीक है, कि वीडियो को शेयर करें, लेकिन मैं इस वीडियो को इसलिए बार बार शेयर करने के लिए आप लोगों से कह रहा हूँ कि हम चाहते हैं कि आपकी मदद से हम और लोगों तक पहुंचें, हमारी वजह से किसी और का भला हो, अगर कुछ बुरा कर रहे हैं तो उस पर पानी पड़ जाए, ठीक है, और हमारा नाम हो। देखिए स्वार्थ हर जगह नहीं होता, मैं एकदम टू द फैक्ट बात करता हूँ, मैं कोई वैसा लिपा पोती वाला नहीं भाई। लोग और हमें जानेंगे, मेरा नाम होगा, ठीक है, संस्था का नाम होगा, तो इस वीडियो को प्लीज शेयर करिएगा, ठीक है, आपसे रिक्वेस्ट है। तो आइए आगे चलते हैं। <clears throat> तो जो बात बताने जा रहा हूं ये मेरे ही दिमाग के ऊपर से, ज्यादा कहीं मिलती नहीं है।
कभी आपने ऐसा सोचा है कि हम इतने भिन्न भिन्न प्रकार के क्यों हैं? भिन्न भिन्न प्रकार कहने का मतलब कि कहीं कोई लंबा, कोई छोटा, किसी की आंखें बड़ी, किसी की आंखें छोटी, ठीक है, किसी की नाक मेरे पकौड़े जैसी, जैसी मेरी नाक है पकौड़ा जैसी, किसी की नाक पकौड़े जैसी, किसी की नाक एकदम कच्चा बादाम जैसी, ठीक, कहीं गोरा, कहीं काला, कहीं फूला आदमी, कहीं पचका आदमी। कभी सोचे? और पट्ट से आपका आंसर आएगा जलवायु परिवर्तन, जलवायु की वजह से। आपका ये आंसर पक्का आएगा, जलवायु की वजह से। वेरी गुड। पर हर कारण जलवायु नहीं होता है। कश्मीर में रहने वाले लोगों को अगर मैं यहां पर दक्षिण भारत भेज दूं तो वो काले नहीं हो जाएंगे, वो गोरे के गोरे ही रहेंगे। और हम अगर केरॉन पोलार्ड को फ्रिजों में बंद कर देंगे तो पोलार्ड जो है वो वैसा रहेगा, दांत छोड़ के कुछ नहीं दिखेगा उसका। जलवायु परिवर्तन मायने रखते हैं हमारे शरीर पे, हमारे जीन पे, हमारे रहन सहन पे, पर हर जगह ये मायने नहीं होता है। इसका रीजन ये है कि हड़प्पा सभ्यता का जो उदय हुआ वो अलग-अलग जगह से अलग-अलग लोग आए, इसीलिए हम इतने ज्यादा पढ़े लिखे हैं, मतलब हम मतलब हम भारत वाले। यही कारण है कि हम में विकास करने की क्षमता बहुत ज्यादा है, पर हम कर नहीं पाते। हमें राजनीति कूट कूट के भरी है, क्राइम हचक के भरा हुआ है, क्योंकि हमारे अंदर जो डेवलपमेंट हुआ वो सिर्फ हमारा नहीं था, वो और भी जगह से लोगों से आए हुए लोगों से था। तो थोड़ा सा समझिए, जैसे अज्यूम कर लीजिए, हमेशा मानते हैं ना कि जैसे आप किसी से बात करते हैं तो मान लेते हैं कि मेरे सपनों की रानी है, ठीक है, वैसे हमको भी मान लीजिए, नहीं नहीं सपनों को राजा मत मानिए, वैसे हम भी कह रहे हैं कुछ मान लीजिए। मान लीजिए कि अपना देश है ये भारत, अज्यूम कर लेते हैं, पूरा मैप बनाने की क्या जरूरत है, नहीं तो भी गौरव सर को बुलाना पड़ेगा, ठीक है। भारत है, ये उत्तरी हिस्सा है, दक्षिणी हिस्सा। भारत किस महाद्वीप में है दोस्तों? भारत किस महाद्वीप में है? तो आप कहेंगे सर भारत एशिया महाद्वीप में है, ठीक, वेरी गुड। यहां ऊपर एक महाद्वीप है जिसको यूरोप कहते हैं, ठीक, यूरोप। यहां पर एक जाति पाई जाती है जिसे मंगोलाइट्स कहा जाता है। एक्चुअली जो मंगोल्स हैं वो हमारे मध्य एशियाई क्षेत्रों में भी मिलते हैं, लेकिन यूरोप वाले क्षेत्र में भी उसको कंसिडर किया जाता है। मैं सिर्फ आपको ये समझने के लिए बता रहा हूं, ज्यादा टेंशन मत लीजिए, ठीक। ये लंबे होते हैं, इनकी औसतन हाइट 5.6 फीट से 6.6 फीट होती है। गोरे होते हैं, छर्रे होते हैं। छर्रे कहने का मतलब इनके चेहरे में किसी प्रकार का दाग नहीं होता है। संपूर्ण विश्व पर शासन करने वाले कहाँ के थे? यूरोप के। तो इनके अंदर राजनीति कूट कूट कर भरी है, ठीक। और सब संपूर्ण देश में शासन करने के साथ साथ सबसे ज्यादा मेहनती लोग भी कहाँ थे? तो यूरोपीय ही सबसे ज्यादा मेहनती भी हैं, ये भी याद रखिएगा। क्लियर? अब देखिए, जो चीज किताब की एक लाइन में लिखी है उस चीज को इतना मैं ब्रीफली आपको मतलब एक्सप्लेन कर रहा हूं, कहीं मिलेगा नहीं, समझिएगा। यहां एक महाद्वीप है जिसको अफ्रीका कहते हैं। यहां पर जो जाति पाई जाती है उसे भूमध्य सागरी कहा जाता है। इनकी औसतन हाइट पांच दशमलव दो फीट से छह दशमलव दो फीट होती है। ये काले होते हैं और इनकी नाकें बड़ी बड़ी होती हैं, ठीक है। जैसे काइसो रबाडा को देख लो, लुंगी लुडिनी लुंगी क्या है, क्या नाम उसका, एंड लुंगी निटिनी को देख लो, मखाया निटिनी को देख लीजिए, ठीक है। मीन्स थोड़े से काले टाइप के लोग यहाँ पाए जाते हैं। यहां पर एक देश है, ठीक, इसका नाम है ऑस्ट्रेलिया। अभी शेन वॉर्न चल बसे ना कुछ दिन पहले, जैसा कर्म करोगे फल तो भगवान देगा ही। यहां पर जो जाति पाई जाती है उसे प्रोटो ऑस्ट्रेलाइट कहते हैं। इनकी औसतन हाइट पांच फीट से छह फीट होती है और इनकी बॉडी स्केल की तरह होती है। स्केल कहने का मतलब है कि इनकी बॉडी में किसी प्रकार का परिवर्तन नहीं होता। अगर आप क्रिकेट देखते हो या फुटबॉल देखते हो तो जैसे रिकी पॉन्टिंग आज के पंद्रह साल बीस साल पहले आप जैसे रिकी पॉन्टिंग को देखे होंगे वैसा ही रिकी पॉन्टिंग आज भी दिखता है। आपने जैसे बीस उस साल पहले मिचेल जॉनसन को देखा होगा, ब्रेटली को देखा होगा, उनकी बॉडी आज भी वैसी है। हम लोगों के यहाँ नहीं कि तोन निकल गया, पोन निकल गया, ठीक है, बाल झड़ गए, सफेद हो गए, ऐसा कुछ नहीं। उनकी जीन में ही परिवर्तन नहीं होता है। यहां ऊपर एक देश पाया जाता है, इसको कहते हैं जापान। यहां जो जाति पाई जाती है उसको अल्पाइन कहते हैं। इनकी औसतन हाइट चार दशमलव पांच फीट से पांच दशमलव पांच फीट होती है।
मारपीट में ही बहुत तेज होते हैं और इनके मस्तिष्क का विकास बहुत तेज होता है, ठीक। कुंग फू, मार्शल आर्ट, ठीक है, ये तमाम चीजें जो हैं इनका उदय जापान से हुआ। इनका उदय क्या हुआ? जापान से हुआ। और इनके अंदर विकास करने की क्षमता बहुत ज्यादा होती है। जापान देख लीजिए कितना विकासशील देश है। अब कुछ नहीं करना है। ये एक्चुअली जो किताबों में एक लाइन में लिखा होता है उसको मैं ऐसे ही आपको एक्सप्लेन कर रहा हूं। यहां समझिए, पिंक ले लेते हैं, गुलाबी। यहां से ये आए, यहां से ये आए, ये मिले, नई जाति का उदय हुआ। इसीलिए उत्तर भारत में कोई लंबा कोई छोटा, सबसे ज्यादा राजनीति उत्तर भारत में, ठीक, यहां बात बात पे राजनीति हो जाती है। सबसे ज्यादा मारपीट उत्तर भारत में, बात बात पर कंटाप मारने वाले, इसीलिए उत्तर भारत का क्राइम रेट चरम सीमा पे रहता है, ठीक है। लेकिन सबसे ज्यादा मेहनती लोग भी कहां पाए जाते हैं? उत्तर भारत में। सबसे ज्यादा I S P C S भी कहां से मिलेंगे? उत्तर भारत में। यहां से ये आए, ये आए, ये मिले, नई जाति का उदय हुआ। दक्षिण भारत की मूवी आजकल आप देखते होंगे, ठीक है, बहुत मुझे लगता है कि आई थिंक 75 से 80% लोग इस समय टॉलीवुड बहुत ज़्यादा पसंद होगा, और मुझे तो शुरू से पसंद था क्योंकि वो अपनी संस्कृति को नहीं भूलते हैं। मुझे सबसे अच्छा लगता है साउथ की मूवी में, उनके हर मूवी में एक ना एक बार मंदिर जरूर दिखाया जाएगा, अपने हिंदू धर्म सनातन धर्म को जरूर दिखाते हैं, धोती जरूर पहनते हैं, इसलिए मुझे बहुत अच्छा लगता है कि दे वो अपनी डेस्टिनी मतलब सॉरी अपने धर्म को डिनाई नहीं करते हैं। या वो कभी देखिए आप, अगर वो कभी स्टेज शो पे भी जाते हैं तो लुंगी पहन के चले जाते हैं या टीका लगा के, इसीलिए वो विकसित हैं। इसलिए उनके दसों बीसों उंगली में अंगूठी, सोने का अंगूठी के टाइम सोने का चैन होता है, क्योंकि वो विकसित हैं, उनकी सोच विकसित है। सी डी एस डी एस में जितने भी अच्छे अच्छे ऑफिसर रैंक मिलेंगे सब आपको वहीं के मिलेंगे, जितने भी बड़े बड़े गूगल में सी ओ पी ओ तमाम लोग मिलेंगे सब वहीं मिलेंगे। इसकी उनकी सोच है, ठीक। अब आप अगर साउथ की मूवी देखते होंगे तो साउथ में किसी भी हीरो को ले लीजिए, अल्लू अर्जुन, प्रभास, एन टी आर, रामचरण, तेजा, किसी को भी, उनकी बॉडी हर मूवी में एक ही तरह रहती है। 19-20 का डिफरेंस अलग होता है, लेकिन वो किसी मूवी में आपके सलमान और आमिर की तरह फुला पचका नहीं सकते। और साउथ के विलनों को देख लीजिए, गुंडों को, हाई बड़ी बड़ी नाक, चेहरा एकदम, अभी पुष्पा मूवी में आप देखे होंगे ना कि झुकेगा नहीं साला, ठीक है, देखे होंगे ना, तो उसमें क्या है, गुंडों को देख लीजिए, कौन जग्गा रेड्डी, पंडा रेड्डी कौन था, श्री श्रीनू श्रीनुडू पटोने कौन था, उनको चेहरे को देखिए, दाग को देखिए, कितना बड़ा बड़ा नाक। यहां पर जो मैं समझाना चाहा कि हड़प्पा सभ्यता के साथ साथ आज भी हमें वो वैरायटी देखने को मिलती है। हड़प्पा सभ्यता का नष्ट हो गया, चलिए ठीक है, ये भी मैं वैदिक युग में प्रूफ करूंगा कि ये भी बातें कुछ हद तक गलत आती हैं, इसलिए मैं कहता हूं ना कि इस वीडियो को शेयर करिए ताकि कोई मुझे उस सवाल का जवाब दे सके, ठीक है।
तो ये आज भी वो हमारे अंदर देखने को मिलता है। ये आए, इनसे उदय हुआ और वही डिफरेंस आज भी हमें देखने को मिला। और हड़प्पा सभ्यता में सबसे पहले कौन आए थे? तो याद रखिएगा, हड़प्पा सभ्यता में, हड़प्पा सभ्यता में सबसे पहले प्रोटो ऑस्ट्रेलाइड आए थे, ठीक, और सर्वाधिक मात्रा में, सर्वाधिक मात्रा में भूमध्य सागरी आए थे, ठीक, जिन्हें द्रविड़ कहा गया। क्या कहा गया? द्रविड़। तो हड़प्पा सभ्यता में जो जातियाँ अलग-अलग जगह से आई थी वो इस प्रकार थी। यूरोप से मंगोलाइट्स, अफ्रीका से भूमध्य सागरी, ठीक है, ऑस्ट्रेलिया से प्रोटो ऑस्ट्रेलाइट, जापान से अल्पाइन, ठीक, और इसमें जो सबसे पहले आए वो थे प्रोटो ऑस्ट्रेलाइट, और जो सर्वाधिक मात्रा में आए वो थे भूमध्य सागरी, जिनको क्या कहा गया? द्रविड़ कहा गया। चलिए स्क्रीनशॉट लेना है, फट से ले लीजिए, मैं हटाऊं। चलिए अब देखिए, जब आप कहीं जाते हैं बाहर, ठीक, जब आप कहीं बाहर जाते हैं, जैसे मान लीजिए कि आप दिल्ली गए तैयारी करने, या इलाहाबाद गए, या यूक्रेन गए, नहीं यूक्रेन मत जाइएगा अभी खतरा है, गए, तो जब आप कहीं तैयारी करने जाते हैं तो सबसे पहला काम क्या करते हैं? या कहीं भी आप घूमने ही जाते होंगे तो सबसे पहला काम क्या करते हैं? होटल खोजते हैं ना, रहने की व्यवस्था, रूम देखते हैं। तो रूम देखते हैं कि माहौल देखते हैं, ये भी सबसे बड़ा मुद्दा है। भाई जब हम कहीं जाते हैं तो हम माहौल देखते हैं ना। अब आप लोग अपने अपने हिसाब से माहौल मत समझ लीजिए कि गर्ल्स हॉस्टल आसपास रहता है कि नहीं, नहीं, माहौल मतलब कि भाई जहां से कोचिंग पास पड़े, या जो हमारा टूरिस्ट प्लेस हो वो पास पड़े, या जहां सब्जी मार्केट पास हो, जहां से साधन पास में मिल सके, ठीक। हम पहले लोकेशन को देखते हैं, फिर वहां रूम खोजते हैं। उसी प्रकार जब हड़प्पा सभ्यता में ये लोग अलग-अलग जगह से आए तो इन्होंने पहले देखा कि हम सुटेबल कहां हैं रहने के लिए। इन्होंने इस चीज को नोटिस करने के बाद अपना निवास स्थल नदियों के किनारे बनाना चालू किया, क्योंकि आपको पता है कि नदी के किनारे का क्षेत्र जो होता है वो सर्वाधिक उपजाऊ होता है, और कृषि की तो शुरुआत ऑलरेडी हो ही चुकी थी नौपाषाण काल में। तो जब वो उपजाऊ भूमि है तो ये जाहिर सी बात है अपने खेत के पास रहना पसंद करेंगे, ताकि वहां पर वो कृषि कर लें और अपना पेट भर सकें। यही रीजन है कि इन्होंने नदियों के किनारे अपने आप को विकसित किया। इसीलिए सर्वाधिक हड़प्पाई स्थल किसी ना किसी नदी के किनारे क्या है, बसी हुई है।
और बसने का जब वो लोकेशन देख लिए, माहौल देख लिए, तो उसके बाद वो क्या बनाएँगे, तो वो मकान बनाएँगे। जैसे आप कहीं गए घूमने, आपने हर चीजें देख ली, उसके बाद आप होटल ले लेते हैं, रूम खोजते हैं। तो चूँकि ये मकान बनाएँगे, इसी को कहा जाता है हड़प्पा नगरीय सभ्यता। समझिए एकदम। देखिए एक्चुअली बात क्या है दोस्तों कि जो प्राचीन भारत है ये एक ऐसा टॉपिक है जो बहुत ही ज्यादा टिपिकल टॉपिक है। ठीक, यही रीजन है कि टीजीटी पीजीटी में सर्वाधिक प्रश्न प्राचीन भारत से पूछे जाते हैं, जो कि हमारी संस्कृति है, हमारे बारे में बताती है। ठीक है, और प्राचीन भारत को मैं खुद बहुत आराम से पढ़ाता हूं क्योंकि इसको समझना हमारे लिए और हमारे व्यक्तित्व के लिए और एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू पैटर्न से बहुत जरूरी है। ठीक है, इसीलिए मैं बहुत इसको रिलायबल होकर पढ़ाता हूं। और हड़प्पा, वैदिक युग, बौद्ध धर्म, जैन धर्म, ये चार ऐसे टॉपिक है जो अकेले मिलाकर 20-22 दिन ले लेते हैं, बड़े बड़े टॉपिक है। ठीक, अगर ढंग से पढ़ाना है तो लपुर झैया करना है तो फिर आ, ये नगर हो गए, ये ये हो गए, ये हो गए, ये ये हो गए, ये हो खत्म नहीं। चलिए, हड़प्पा नगरीय सभ्यता। हड़प्पा नगरीय सभ्यता की अगर हम बात करें तो हड़प्पा सभ्यता के मकान दो भागों में बटे थे। ठीक, कैसे हम दिखाते हैं आपको, दो भागों में बटे थे। मैं कहां गवा? हड़प्पा सभ्यता के जो मकान थे वो दो भागों में बटे थे। दो भागों में कहने का मतलब यहां चित्र में थोड़ा सा आपको कंफ्यूजन हो रहा होगा। ये था पश्चिमी टीला, रुकिए दूसरा रंग ले ले, ठीक है, ये था पश्चिमी टीला, ठीक, ऊंचाई पर बना हुआ था पश्चिमी, और ये हिस्सा था पूर्वी टीला, पूर्वी टीला, ठीक है, जो कि उससे थोड़ा नीचे में बना होता था। ठीक है, हड़प्पा सभ्यता के जो मकान थे ये दो भागों में थे, एक था पश्चिमी टीला, एक था पूर्वी टीला। ये पश्चिमी टीला थोड़ा सा ऊपर ऊंचाई पर बना होता था, ठीक है, और ये थोड़ा सा नीचे बना होता था। या इसको और हिसाब से अगर देखना चाहते हैं, ये इमेज में बता दिया, ऊपर नीचे समझ में आ रहा है ना, है समझ में आ रहा है ना ऊपर नीचे। और अगर इसको और हिसाब से समझना चाहते हैं तो और हिसाब से यहां पर मैं आपको दिखा दे रहा हूं, ये देखिए यहां पर समझ लीजिए, दो हिसाब था, ये था पूर्वी हिस्सा और ये था पश्चिमी हिस्सा, जिसको अपर सिटी और लोअर सिटी कहते थे। पश्चिमी हिस्सा देखिए ऊंचाई पर बना, अगर अब इसी मैप, इसी के पोस्टर को ऐसे रख देंगे तो ये ऊंचाई पे हो जाएगा, जैसे इसके पहले वाला दिखा है, ये नीचे पे था। यहां पर सबसे बड़ी खास बात क्या थी कि हड़प्पा सभ्यता के मकान दो भागों में थे, एक था पश्चिमी टीला, एक था पूर्वी टीला। तो पहला जो कॉन्सेप्ट यहां से निकला कि जो पश्चिमी टीला था ये ऊंचाई पर रहता था, थोड़ा सा ऊंचाई पर बना होता था, पहली चीज।
दूसरी चीज क्या है कि पश्चिमी टीले को गढ़ कहा जाता था। अब यहीं से सारा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। यूपीएसआई का पेपर था, उसमें पूछा गया था कि हम हड़प्पा सभ्यता के किस हिस्से को गढ़ कहते हैं। ठीक, हड़प्पा सभ्यता के किस हिस्से को हम गढ़ कहते हैं, तो गढ़ हम पश्चिमी टीले को कहते हैं। इसका सबसे बड़ा लॉजिक क्या है, सबसे बड़ा पॉइंट क्या है, बात समझिएगा थोड़ा सा। कुछ किताबें लिखती हैं कि यहां पर उच्च वर्ग के लोग रहते थे, ठीक है, और यहां पर निम्न वर्ग के लोग रहते थे। महारथी कुछ किताबें लिखती हैं कि यहां पर उच्च वर्ग के लोग रहते थे, यहां पर निम्न वर्ग के लोग रहते थे। जैसे ही ये लाइन मिलती है हमको कि यहां पर उच्च वर्ग रहता था, यहां पर निम्न वर्ग रहता था, खटाक से अगर यूपी बिहार का आदमी है तो उसके दिमाग में पट्ट से घुस जाती है बात, ओहो यहां ब्राह्मण क्षत्रिय रहते होंगे, यहां वैश्य शूद्र रहते होंगे, शुरू से ही हम पर अपमान हुआ है। अरे मेरे देवताओं, मेरे प्रभु, जातिवाद का उदय, कास्टिज्म का उदय, वर्ण व्यवस्था का उदय उत्तर वैदिक से हुआ है। तो अब अहिने से कैसे उच्च वर्ग निम्न वर्ग हो गए भाई? आए, कैसे हो गए उच्च वर्ग निम्न वर्ग? अब जब ये यूपीएसआई में ये सवाल आया गढ़ वाला, तो मेरा दिमाग तुरंत क्लिक किया। कैसे? पद्मावत पिक्चर देखे होंगे, पद्मावत मूवी, उसमें जब कौन थी, अरे वो रणवीर सिंह की पत्नी का नाम क्या है, याद नहीं आ रहा, जो भी थी, ठीक है, जब उसने तीर मारा, ठीक है, शाहिद कपूर को, तो शाहिद कपूर ने कई बार, दीपिका पादुकोण थी, मारा, तो शाहिद कपूर कई बार दीपिका से कहता है गढ़ चलोगी, तीर लग के गिर गया तब वो कहा, उनका वो गोबर और वो औषधि लगा रही थी तो भी कहा। तो गढ़ मतलब ऐसा क्षेत्र होता है जहां पर शासक वर्ग के लोग निवास करते हैं। यहां पर शासक और उससे, यहां समझिएगा, यहां पर शासक और उसमें डिफरेंस नहीं लेना है। शासक मतलब राजा और आम जनता, यहां उच्च वर्ग निम्न वर्ग नहीं है। यहां शासक मतलब राजा और आम जनता की बातें हम कर रहे हैं, राजा और आम जनता का हम डिफरेंशिएशन बता रहे हैं, उच्च वर्ग निम्न नहीं बता रहे हैं। और राजा जो है वो हमेशा ऊंचाई पर रहता है, ठीक, राजा जो है वो हमेशा ऊंचाई पर रहता है क्योंकि उसे आम जनता की रक्षा करनी पड़ती है। और राजा जब महल में रहता है तो उसका जो महल है वो चारों तरफ से दुर्गीकृत रहता है। ये देखिए, चारों तरफ से उसका महल क्या रहता है? दुर्गीकृत रहता है। मतलब रक्षा प्राचीरों से लिखा, लाल किला चले जाइए, चाहे दिल्ली का हो चाहे आगरा का हो, आप देखेंगे वो दुर्गीकृत मिलेगा आपको सुरक्षा के लिए। तो यही यही कहानी को यहां अप्लाई कर दीजिए कि हड़प्पा सभ्यता के मकान दो भागों में बटे थे, एक था पूर्वी टीला, दूसरा था पश्चिमी टीला। पूर्वी टीला ऊंचाई पर बना होता था, इसको गढ़ कहते थे, ठीक। यहां पर शासक वर्ग के लोग निवास करते थे और यह दुर्गीकृत होता था। पूर्वी टीला ऊंचाई पर नहीं बना होता था, यह दुर्गीकृत नहीं था और यहां पर सामान्य वर्ग के लोग निवास करते थे। तो यहां पर पहले ये पॉइंट को कंप्लीट करते हैं, ठीक है, इस पॉइंट को कंप्लीट करते हैं। हड़प्पा सभ्यता के मकान आपके लिए हम इतना लिख रहे हैं भाई, आप भी लिखते चलिएगा, नहीं तो हम लिखना छोड़ देंगे, समझा केवल आगे बढ़ जाएंगे, ठीक है। हड़प्पा सभ्यता के मकान निम्न दो भागों में बटे थे, ठीक। पहला है पश्चिमी टीला, और जैसे रंग बिरंगी कलम हम इस्तेमाल कर रहे हैं, आप भी करिए। यह हिस्सा ऊंचाई पर होता था और इसे गढ़ कहते थे। यह हिस्सा दुर्गीकृत था और यहां पर सामान्य, ओ सॉरी सॉरी सॉरी, और यहां पर शासक वर्ग के लोग निवास करते थे। ठीक। दूसरा है पूर्वी टीला। नोट्स बना लीजिए, जीवन में किताब पढ़ने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी कभी भी, जितना मैं कह सकता हूं। यह हिस्सा दुर्गीकृत नहीं था और यहाँ पर सामान्य वर्ग के लोग निवास करते थे। ठीक, चलिए स्क्रीनशॉट ले लीजिए। और जो वाकई में पढ़ने वाला विद्यार्थी होगा वो पक्का क्या है, लिखता होगा, मैं जानता हूँ, मजाक नहीं कर रहा होगा। चलिए, तो आज की क्लास में इतना ही रहने देते हैं। मुझे पता है आप लोग त्यौहार खेल के थके होंगे, ठीक है। अगली क्लास में इसको नगरीय सभ्यता, कृषि उर्षि को समाप्त किया जाएगा, ठीक। तो अगली क्लास में मिलते हैं, तब तक के लिए फिर से होली खेल लीजिए, सेहत का ध्यान रखिएगा, मुस्कुराते रहिएगा। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद। प्लीज़ सब ख्याल रखिएगा।
नमस्कार, स्वागत है आपका आपके अपने favourite institute target with Alok online classes में, जहां हम लोग बात कर रहे हैं भारत के संविधान की प्रस्तावना की। हमने देखा कि प्रस्तावना जिसको हमने संविधान की आत्मा कह के पुकारा है, प्रस्तावना जिसको हमने संविधान का दर्शन, संविधान का सार और तत्व कहकर पुकारा है, इसी प्रस्तावना अथवा प्रिएम्बल अथवा उद्देशिका अथवा आमुख पर हमने लास्ट लेक्चर में आपसे चर्चा किया था कि भैया दो बातें सबसे ज्यादा मायने रखी थी कि क्या प्रस्तावना संविधान का महत्वपूर्ण अंग है अथवा नहीं है। फिर हमने बात किया था अगर अंग है तो क्या प्रस्तावना में संशोधन किया जा सकता है अथवा नहीं किया जा सकता। फिर वो संशोधन की पराकाष्ठा कितनी होनी चाहिए, तब आपने और हमने देखा था एक शब्द निकल कर आया था, आधारभूत ढांचा। याद आया? अब देखिए क्या है, कहा गया केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य 1973 का ये जो मामला है ये क्या कहता है? कहता है कि संविधान विशेषज्ञ आपस में मतभेद की स्थिति में बने थे, इनमें आपस में विवाद था कि क्या प्रस्तावना को संविधान का अंग माना जाए। क्वेश्चन क्या थे? प्रस्तावना को संविधान का अंग माना जाए।
अथवा नहीं माना जाए। और साथ ही एक प्रश्न और भी था कि क्या प्रस्तावना में संशोधन किया जा सकता है? यही था ना। यानी ये महत्वपूर्ण विवादित प्रश्न लेकर संविधान निर्माता बड़े परेशान है। इन सभी विवादों का अगर समाधान हम लोगों को कहीं मिला तो केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य 1973 के बाद में मिला। अब तक की भारत की सबसे बड़ी न्यायिक पीठ है ये। अब तक किसी भी मुद्दे पर बैठने वाली उच्चतम न्यायालय की सबसे बड़ी न्यायिक पीठ है, जहाँ लगभग तेरह न्यायाधीशों के साथ इसकी बैठक हुई है। इतनी महत्वपूर्ण विषय, जो विषय पूरे संविधान निर्माताओं को, संविधान के जो भी विशेषज्ञ हैं उनको परेशान कर रहा है, उस पर यह चर्चा कर रहा है केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य। इसी पर महत्वपूर्ण निर्णय आया। हमने पिछली क्लास यही छोड़ी है, याद होगा आपको, केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य, इसी पर हम लोगों ने अपना क्लास पिछला छोड़ा है। केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य में महत्वपूर्ण निर्णय आया और इस महत्वपूर्ण निर्णय ने, यानी एक ही इतनी बड़ी संवैधानिक पीठ जिसने कई भ्रम को, कई समस्या का निराकरण करते हुए संविधान में प्रस्तावना की स्थिति बहुत मजबूत कर दी। क्या निर्णय आया? तो तीन इसी में आधारित निर्णय है जिन्हें हमें समझना है। हमने पढ़ा था प्रस्तावना संविधान का अभिन्न अंग है। प्रस्तावना संविधान का अभिन्न अंग है। अगर अभिन्न अंग है, इसलिए दूसरे निर्णय ने तत्काल कह दिया कि प्रस्तावना में अन्य उपबंधों की भांति ही संशोधन किया जा सकता है।
क्लियर हुआ? प्रस्तावना में अन्य उपबंधों की भांति ही संशोधन किया जा सकता है। किसने कहा? केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य ने कहा। और इसमें एक महत्वपूर्ण फैक्ट सामने आया कि भैया संशोधन तो कर सकते हैं, किंतु आधारभूत ढांचा यही था अथवा मूलभूत ढांचा अथवा बेसिक स्ट्रक्चर ऑफ थ्योरी को बिना टच किए। आप किसी भी प्रकार का संशोधन करें, जैसे आप संविधान के अन्य उपबंधों में संशोधन करते हैं उसी प्रकार आप इसमें भी संशोधन करें, मुझे कोई समस्या नहीं है। किंतु केशवानंद भारती ने कहा लेकिन आधारभूत ढांचे अथवा मूलभूत ढांचे अथवा बेसिक स्ट्रक्चर ऑफ थ्योरी को बिना टच किए इसको आप नहीं छू सकते। अब सवाल सबके जेहन में आया होगा कि मैम ने बता तो दिया, अब सवाल सबके जेहन में आया होगा कि मैम ने बता तो दिया कि आधारभूत ढांचे को बिना टच किए, तो वास्तव में यह आधारभूत ढांचा है क्या, ये कैसे आया, इस पर चर्चा कर ली जाए। आधारभूत ढांचा, मूलभूत ढांचा, बेसिक स्ट्रक्चर ऑफ थ्योरी, इसकी बात कर लीजिए। ये क्या है, क्यों आया है, इस पर यह वाद और ये आधारभूत ढांचा इसलिए भी महत्वपूर्ण है। केशवानंद भारती का वाद और उसमें आया हुआ आधारभूत ढांचा इसलिए भी महत्वपूर्ण है क्योंकि माना गया कि संसद द्वारा संविधान संशोधन के माध्यम से भी, संसद द्वारा संविधान संशोधन के माध्यम से भी इस सिद्धांत को अगर संसद भी चाहे, इस सिद्धांत को अगर संसद भी चाहे तो किसी भी प्रकार के मनमाना संशोधन नहीं कर सकती।
अगर संसद भी चाहे तो इस सिद्धांत के आधार पर मनमाना संशोधन तो नहीं कर सकती, अर्थात पहली बार संसद द्वारा संविधान संशोधन को भी न्यायिक पुनर्विलोकन में लाया गया। किसके माध्यम से लाया गया? 1973 के केशवानंद भारती वाद के माध्यम से क्या क्या लाया गया? कहा गया संसद द्वारा संविधान संशोधन अगर किया गया है, न्यायिक पुनरावलोकन में आएगा। अगर संसद द्वारा संविधान में संशोधन किया गया है तो अब तक क्या था? 1973 केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य के पहले था कि वो न्यायिक पुनरावलोकन में नहीं आएगा, अनुच्छेद तेरह असीमित शक्तियाँ लेकर बैठा है। लेकिन इस वाद ने क्या कर दिया? कहा कि भैया संसद द्वारा कोई भी संविधान संशोधन किया गया है लेकिन वह भी न्यायिक पुनरावलोकन में आएगा, अर्थात संसद चाहकर भी मनमाना नहीं कर सकती। और न्यायपालिका क्या करेगी? न्यायपालिका के लिए कहा गया कि सामान्य विधियों के पुनरावलोकन में भी, सामान्य विधियों के पुनरावलोकन में भी न्यायपालिका द्वारा कोई भी सवाल बिना आधार के नहीं उठाया जा सकता। मतलब भैया अब तक क्या था? संविधान संशोधन की संसद की असीमित शक्तियाँ थी। 1973 ने इसे सीमित करते हुए कहा कि अगर आप इसमें किसी भी प्रकार का संशोधन करते हैं तो उस पे भी न्यायिक पुनर्विलोकन लाया जाएगा। और सामान्य विधियों के लिए अगर न्यायपालिका कोई भी सवाल उठाती है तो बिना आधार बिना तर्क के नहीं उठा सकती कि न्यायपालिका ये कह दे कि नहीं मैं अनुच्छेद तेरह के तहत समस्त शक्ति रखी हूँ इसलिए आप संसद के मामले में हस्तक्षेप नहीं कर सकते, ये भी अमान्य करार दिया जाएगा। 1973 ने इसको मान लिया। यहाँ तक क्लियर हुआ, समझ में आया? अब देखिए इसमें क्या हुआ है। इसका मतलब सिंपल भाषा में 1973 केशवानंद भारती के बाद ने संसद के संविधान संशोधन की शक्ति को सीमित किया।
बहुत ही टेक्निकल टॉपिक है ये, बहुत ही टेक्निकल टॉपिक है। अगर ये समझ गए तो आप समझ जाएँगे आधारभूत ढांचा है क्या। क्या कहा कि मनमाना न्यायपालिका ये कहे कि नहीं नहीं संसद ने उठाया है तो कोई हस्तक्षेप नहीं कर सकता, तो सामान्य विधि में भी आप कोई भी सवाल नहीं उठा सकते बिना आधार के। और संसद मनमाना संशोधन तो नहीं करेगी, न्यायिक पुनर्विलोकन के दायरे में आएगा संसद का संशोधन। अर्थात इसके द्वारा 1973 ने क्या किया है, संविधान संशोधन की शक्ति को सीमित कर दिया है। क्या कर दिया है? संविधान संशोधन की शक्ति की, किसकी शक्ति को? संसद की शक्ति को सीमित कर दिया है। और संसद चाहकर भी अपने संशोधन के तहत, संसद चाहकर भी अपने संशोधन के तहत आधारभूत ढांचे को संशोधित नहीं कर सकती। आधारभूत ढांचे को वो टच ही नहीं कर सकती। ये क्या है? ये ऐसा तत्व है जिस पर संपूर्ण संविधान आधारित है। ये वो तत्व है जिन पर संपूर्ण संविधान आधारित है। अगर संसद इसमें मनमाना संशोधन कर देगी तो इसकी गुणवत्ता खराब हो जाएगी, टूट जाएगी और पूरा का पूरा संविधान धराशायी हो जाएगा। संविधान के अनिवार्य तत्व इसी पर आधारित है। क्लियर हुआ है ये? अर्थात अनुच्छेद तेरह ही नहीं, अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ का सहारा लेकर भी संसद चाहे तो भी आधारभूत ढांचे में संशोधन नहीं कर सकती। क्या कहा मैंने? अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ का सहारा लेकर जो संसद की सर्वोच्चता दर्शाता है, अनुच्छेद एक से चार तक संसद राज्य की सीमा में, क्षेत्र में, नाम में परिवर्तन कर सकती है, संसद का एक अधिकार होगा और ऐसा संशोधन मान लिया जाएगा कि तीन सौ अड़सठ के अधीन किया गया संशोधन है। संसद चाहे भी तो ऐसा नहीं कर सकती, अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ का सहारा लेकर भी नहीं कर सकती। क्यों? क्योंकि आधारभूत ढांचे का सिद्धांत ऐसा तत्व है जिसे न्यायपालिका ने परिभाषित नहीं किया, किंतु बताया अनिवार्य तत्व है जिस पर पूरा का पूरा संविधान आधारित है और अगर इसे टच किया जाए, इसकी गुणवत्ता में कमी की जाए तो सारा संविधान धराशायी हो जाएगा। इसलिए आप चाहकर भी इसमें परिवर्तन अथवा संशोधन नहीं कर सकते। कुछ महत्वपूर्ण फैक्ट हैं, जैसे न्यायपालिका द्वारा, न्यायपालिका का मतलब हम केवल और केवल किसके परिप्रेक्ष्य में बात कर रहे हैं? उच्चतम न्यायालय के परिप्रेक्ष्य में बात कर रहे हैं। केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य उन्नीस सौ तिहत्तर के परिप्रेक्ष्य में बात कर रहे हैं। न्यायपालिका द्वारा आधारभूत ढांचा परिभाषित नहीं है। अगर कभी क्वेश्चन आयोग द्वारा पूछा जाए कि उच्चतम न्यायालय ने किस वाद में संविधान के आधारभूत ढांचे को परिभाषित किया है, तो याद रखिएगा आधारभूत ढांचे को परिभाषित किया ही नहीं जा सकता। क्यों? मैंने बताया ये संविधान के अनिवार्य और आधारभूत तत्व हैं जिन पर पूरा का पूरा संविधान आधारित है। इन्हें हटा देंगे, इन्हें समाप्त कर देंगे, ये खत्म हो जाए, इसकी गुणवत्ता में कमी कर दें, पूरा का पूरा संविधान समाप्त हो जाएगा। इसलिए इसकी परिभाषा दिया भी नहीं जा सकता और न्यायपालिका ने दिया भी नहीं है। बात समझ में आई? लेकिन विभिन्न वादों के माध्यम से, विभिन्न वादों के माध्यम से, वाद मतलब केसेस के माध्यम से भारत में न्यायपालिका ने दर्शाने की कोशिश की है कि आधारभूत ढांचा क्या है। ये अनेक वादों के माध्यम से आप समझ सकते हैं। मामला था इंदिरा गांधी बनाम राजनारायणवाद। इंदिरा गांधी बनाम राजनारायणवाद 1975 में हुआ। इसमें मूलभूत तत्व अथवा आधारभूत ढांचा किस रूप में परिभाषित हुआ है, कहा गया, याद रखिएगा परिभाषा नहीं दी है, पहली बात। दूसरी बात, एक एक केस, जैसे जैसे केसेस आते गए, जैसे जैसे वाद आता गया, वैसे वैसे सर्वोच्च न्यायालय ने इसकी पुष्टि आरंभ कर दी। परिभाषा भले नहीं है, व्याख्या शुरू कर दिया। कहा संप्रभु और लोकतांत्रिक गणराज्य आधारभूत ढांचा है। संप्रभु और लोकतांत्रिक गणराज्य आधारभूत ढांचा है। पंथ निरपेक्षता आधारभूत ढांचा है। निष्पक्ष चुनाव आधारभूत ढांचा है। अब आपको समझ में आ रहा है, परिभाषित नहीं किया, लेकिन प्रत्येक वाद में निर्णय देकर बता दिया कि भैया क्या है, सारे अनिवार्य तत्व जो जो आपको ऐसी अनिवार्य रूप में दिखते हैं कि अगर इन्हें हटा दिया जाए, जैसे अगर आप याद कर लीजिए पंथ निरपेक्षता हटा दीजिए तो व्यक्ति के अंतःकरण का विकास रुक जाएगा। भैया व्यक्ति है, मानव है, तो उसका अपना धर्म और संस्कृति होगा, आप छीन नहीं सकते। अनुच्छेद 25 से 28 तक में कह दिया गया है आप छीन नहीं सकते। और 29-30 के माध्यम से तो कहा गया जो आप पसंद करते हैं उसको लेकर आगे बढ़े। क्यों? क्योंकि आपके गरिमा में विकास के लिए आवश्यक है। तो अगर ऐसा हुआ है और आपसे कहा जाए पंथ निरपेक्षता आपसे छीन लिया जाए तो लगता नहीं कि संविधान की जो प्रस्तावना है वो जिन आधारभूत तत्वों पर निर्धारित है वो मेरा ये है और ये खत्म हो जाएगा। तो भले ही परिभाषित नहीं किया गया, किंतु समय समय पर बताया गया, एक एक वाद के माध्यम से बताया गया कि ये ये क्या है, ये ये आधारभूत ढांचा की श्रेणी में आते हैं। यानी अलग अलग वाद आते गए और अलग अलग वाद निर्धारित करते गए कि क्या क्या आधारभूत ढांचा हो सकता है। बात समझ में आ गई है। एक मामला था एस आर बोम्मई बनाम भारत संघ उन्नीस सौ चौरानवे का मामला है। एस आर बोम्मई बनाम भारत संघ उन्नीस सौ चौरानवे का मामला है। इसमें सरकार का लोकतांत्रिक स्वरूप, सरकार का संघीय स्वरूप, मतलब बहुत ही टेक्निकल आपकी क्लास है ये, राष्ट्रीय एकता, अखंडता, संघीय स्वरूप, लोकतांत्रिक स्वरूप, न्यायिक पुनर्वलोकन, ये सब क्या है? ये सारे तत्व आधारभूत ढांचे हैं और इन सब में किसी भी प्रकार का परिवर्तन नहीं हो सकता। इन सबको छीन के कम किया ही नहीं जा सकता, कोई परिवर्तन नहीं हो सकता। तो संसद ने पूछा कि भैया तीन सौ अड़सठ भी यूज करने तो भी आपने हमारी शक्ति को सीमित कर दिया है। मान लीजिए मुझे इसमें कभी भी आधारभूत ढांचे को छूना ही नहीं है, लेकिन ये जो अनिवार्य तत्व है अगर इनमें कुछ परिवर्तन करना है तो, तो न्यायपालिका ने 1973 के बाद में ही कहा था केशवानंद के मामले में कि भैया परिवर्तन करना है तो परिवर्तन हमेशा आप ऐसा करिएगा जो इसमें गुणवत्ता को बढ़ा दे। न्यूनतम भी, न्यून मात्रा में भी अगर आप कम करते हैं तो यह आपका अधिकार छीन लिया जाएगा। याद करिए अनुच्छेद तेरह कहता है कि भैया मौलिक अधिकार आपका है, अगर राज्य अथवा सरकार अथवा कोई कानून इसको थोड़ा भी आपसे छीनता है, न्यून मात्र भी छीनता है, तो मैं उस राज्य की बाध्यता समाप्त कर दूँगा, मैं उस कानून की मान्यता को जीरो अंश तक खत्म कर दूँगा, किसी को आरंभ से शून्य कर दूँगा, किसी को जो भाग उसका जो भाग उसका मेल मौलिक अधिकार से मेल नहीं खाता होगा उसको समाप्त कर दूँगा, लेकिन कर जरूर दूँगा। अर्थात आधारभूत ढांचे को जब जब छुए गुणवत्ता बढ़ा दे, लेकिन आप इसकी गुणवत्ता को कम नहीं कर सकते। बात समझ में आ गई है? तो अब आधारभूत ढांचे पे हम लोगों ने बहुत पढ़ लिया। ये कुछ गौण तत्व है, अनिवार्य तत्व, इसको मत छुइए। छुइए तो गुणवत्ता बढ़ाइए, लेकिन आप टच मत करिए, बाकी आप सारे संशोधन करिए। क्यों? क्योंकि प्रस्तावना संविधान का महत्वपूर्ण भाग है और जिस प्रकार संविधान के अन्य उपबंधों में संशोधन हो सकता है, प्रस्तावना में भी हो सकता है। अब याद करिए, हमने आपसे कहा था कि कुछ पॉइंट छूट गए हैं, कुछ पॉइंट छूट गए हैं, उन पॉइंट पर भी चर्चा कर ले। प्रस्तावना का आरंभ हुआ है हम भारत के लोग। अभी विचारकों ने क्या कहा, ये भी बाकी है, ये सारे बाकी हैं। हम भारत के लोग, हम भारत के लोग का मतलब क्या होता है? भारत की जनता। हम दर्शाता है, हम शब्द दर्शाता है कि संविधान का स्रोत, संविधान को शक्ति कहां से मिलती है? भारत के जनता से मिलती है। अर्थात जनता ही अपने संविधान की संरक्षक के रूप में कार्य भी करती है और संविधान को मजबूती भी प्रदान करती है। ये शब्द हम भारत के लोग कहां से लिया गया है? संयुक्त राज्य अमेरिका के यूएनओ के चार्टर एक्ट से, जो बताता है हम संयुक्त राष्ट्र चार्टर संघ के लोग, वहीं से लिया गया है हम भारत के लोग। ये दर्शाता है कि ये सर्वोच्च सत्ता जनता में निहित है। भारत की सर्वोच्च सत्ता, संविधान की सर्वोच्च सत्ता जनता में निहित है। जनता ही इसको आगे ले जा रही है और ये जनता द्वारा ही निर्मित हुआ है। दूसरा लाइन कहता हम भारत के लोग किसको? अपने भारत को। हम भारत के लोग अपने भारत को क्या बनाना चाहते हैं? संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न बनाना चाहते हैं। हम भारत के लोग अपने भारत को क्या बनाना चाहते हैं? संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न बनाना चाहते हैं, समाजवादी बनाना चाहते हैं, लोकतांत्रिक बनाना चाहते हैं और एक गणराज्य के रूप में देखना चाहते हैं। अर्थात ये पांच स्वरूप में हम अपने भारत को देखना चाहते हैं। संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न, समाजवादी, पंथ निरपेक्ष, लोकतंत्र और गणराज्य। इस स्वरूप में हम भारत के लोग अपने भारत को देखना चाहते हैं। कौन कह रहा है? भारत की जनता। अब आप कहेंगे संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न क्या है?
आपने एक रूम किराए पर लेकर पढ़ाई स्टार्ट की, रेंट पे लिया रूम और आपने पढ़ाई स्टार्ट की। आप पढ़ते हैं, खाना बनाते हैं, रहते हैं, सोते हैं, खाते हैं, पीते हैं। आप आंतरिक रूप से स्वतंत्र हैं, आंतरिक रूप से स्वतंत्र हैं। लेकिन जब कभी लैंडलॉर्ड आपके रूम के जो मालिक हैं वो आपसे कहते हैं अब रूम खाली कर दीजिए, हमें किसी और को देना है या हमें कुछ कार्य करवाना है, कुछ भी हो सकता है। तो बाह्य रूप से आप स्वतंत्र हैं क्या? आप बाह्य रूप से स्वतंत्र नहीं हैं। आप बाह्य रूप से स्वतंत्र नहीं, आप आंतरिक रूप से स्वतंत्र हैं। जब कभी उत्तर प्रदेश की बात की जाए, केरल की बात की जाए, राजस्थान की बात की जाए, जम्मू कश्मीर की बात की जाए, आंतरिक मामलों में कौन कार्य करेगा? कहा गया भैया आंतरिक मामलों में इस राज्य के सीएम कार्य करेंगे। आंतरिक मामलों में इस राज्य के सीएम कार्य करेंगे, किंतु बाह्य मामलों में कौन कार्य करेगा? कहा गया बाह्य मामलों में भारत की संघ कार्य करेगी। संघ मतलब संसद कार्य करेगी, और यहाँ आपका लैंडलॉर्ड काम कर रहा है। अर्थात आप प्रभुत्व संपन्न है ही नहीं, आप स्वतंत्र हैं। आप स्वतंत्र हैं, क्योंकि प्रभुत्व संपन्न शब्द जो है वो ये दर्शाता है, प्रभुत्व संपन्न को बोलते हैं सावर्ण। सावर्ण, और सावर्ण शब्द क्या कहता है कि जब आप आंतरिक और बाह्य दोनों रूप से स्वतंत्र हो, जब आप आंतरिक और बाह्य दोनों रूप से स्वतंत्र हो, तब आप क्या होते हैं? तब आप संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न होते हैं। भारत ने कहा कि 1947 के बाद से मैं संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न हूं। क्यों? क्योंकि 1947 के अधिनियम ने अगर यह कहा आज से भारत पर से सारी ब्रिटिश सत्ता समाप्त होती है, भारत, ब्रिटिश भारत, देशी रियासत सब स्वतंत्र होते हैं और भारत दो अधिराज्यों में, पाकिस्तान और भारत में विभाजित होगा।
फिर क्या कहा गया? इनकी अपनी इच्छा होगी सरकार किस प्रकार बनाए, संविधान किस प्रकार बनाए। इनकी स्वतंत्रता होगी, इनकी स्वतंत्रता होगी कि ये उन्नीस सौ सैंतालीस के अधिनियम को माने अथवा ना माने। दोनों बात थी, उन्नीस सौ सैंतालीस के अधिनियम को माने अथवा ना माने। फिर कहा गया इनकी अपनी स्वतंत्रता होगी, ये राष्ट्रमंडल के सदस्य बने रहे अथवा नहीं। राष्ट्रमंडल के सदस्य बने रहे अथवा नहीं, उन्नीस सौ सैंतालीस को माने अथवा नहीं, ये भारतीयों की खुद की स्वतंत्रता होगी। अर्थात आंतरिक रूप से भारत की गृह नीति कैसी होगी, भारत में किस राज्य में कैसा नियम चलेगा, ये कौन बताएगा? खुद भारत बताएगा। भारत की विदेश नीति किसके किसके साथ होगी, भारत की रक्षा नीति किसके साथ होगी, भारत अपने अन्य नीतियों में आयात निर्यात विदेशी संबंध किससे रखेगा, ये कौन बताएगा? भारत बताएगा। इस पर कोई दबाव नहीं डालेगा, ना अमेरिका, ना चाइना, ना कोई। जम्मू कश्मीर का मामला था 31 अक्टूबर 2019 को जब जम्मू कश्मीर को दो केंद्र शासित प्रदेश में बांटा गया तो अन्य देशों ने जब हस्तक्षेप किया था तो माननीय प्रधानमंत्री ने कहा था यह भारत के आंतरिक मामला है, यह भारत के निजी मामले की बात है, मैं किसी अन्य देश की सरकार की बात मानने के लिए बाध्य नहीं हूं। तो मामला खत्म हो गया। इसका मतलब ये हमारी सर्वोच्च सत्ता है। संपूर्ण प्रभुत्व संपन्नता ये कहती है जब हम आंतरिक रूप से भी स्वतंत्र हो और बाह्य रूप से भी स्वतंत्र हो, अर्थात हम निरंकुश हो, हमारे ऊपर कोई अंकुश ना हो, तब तो क्या हो गए संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न। लेकिन भारतीय संविधान पर अंकुश लगता है जनता द्वारा। जनता ही इन्हें स्रोत भी देती है और जनता ही इनसे स्रोत छीन भी लेती है। बात समझ में, यानी सर्वोच्च संस्था जो हो, संप्रभु संस्था जो हो, वो होगी संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न। तो भारत ने राष्ट्रमंडल की सदस्यता स्वेच्छा से लिया है, इस पर ब्रिटिश दबाव नहीं है। जब चाहे तो ये राष्ट्रमंडल के सदस्यता से अपने को हटा सकते हैं, लेकिन भारत ने हटाया नहीं, स्वेच्छा से लिया है, कोई दबाव नहीं है। उन्नीस सौ सैंतालीस ने लिख दिया था कि आप उन्नीस सौ सैंतालीस के अधिनियम को माने अथवा ना माने, राष्ट्रमंडल के सदस्य बने रहे अथवा ना बने रहे, ये आपका कार्य है। अब देखिए फिर क्या है, हम भारत के लोग भारत को एक क्या बनाना चाह रहे हैं, संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न, दूसरा समाजवादी। भैया भारतीय संविधान की प्रस्तावना में संशोधन किया जा सकता है, किया जा सकता है, आधारभूत ढांचा भी आ गया, सब आ गया। इसके तहत समाजवादी शब्द पहली बार बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम 1976 द्वारा शामिल हुआ है।
भारत में समाजवाद आर्थिक और सामाजिक दोनों का मिश्रण है। भारत का समाजवाद अकेले समाज की बात करता ही नहीं। भारत का समाजवाद आर्थिक और सामाजिक दोनों का मिश्रण लेकर बना है। ये कहता है राज्य के जो भी संसाधन हों उनका सर्व समाज के हित में समान रूप से वितरण हो, समान रूप से वितरण हो। हमसे भेदभाव, ऊंच नीच सब हटा दीजिए। हम मानव हैं, हम नागरिक हैं भारत के, हम इस राज्य के नागरिक हैं, तो राज्य का कर्तव्य होगा, राज्य का ये दायित्व होगा कि राज्य क्या करे, जब कभी संसाधनों का वितरण करे तो सभी में समान रूप से उसका वितरण होना चाहिए। ये भारत का समाजवाद कहता है, जो बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम 1976 द्वारा शामिल हुआ है। यानी उत्पादन के साधनों का सर्वसाधारण में समान रूप से वितरण, जिससे इनकी दैनिक आवश्यकता पूर्ति हो सके, दैनिक आवश्यकता की पूर्ति हो सके, व्यक्ति जीवन को सुचारू रूप से चला सके। कोरोना काल के समय जब कभी भी अनाज का या किसी भी प्रकार की सहायता का वितरण किया गया तो सर्व समाज में सर्व समान रूप से ये कार्य हुआ। अर्थात क्या कहा गया, समाजवाद क्या कहता है, एक लोक कल्याणकारी राज्य की कल्पना करता है, एक लोक कल्याणकारी राज्य की कल्पना करता है। ऐसा है भारत का समाजवाद। ठीक, अब देखिए फिर आता है, हम भारत के लोग अपने भारत को कैसा बना रहे हैं। हमने कहा संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न बना रहे हैं, फिर हम समाजवादी बना रहे हैं, और अब हम क्या बना रहे हैं, पंथ निरपेक्ष बना रहे हैं। पंथ निरपेक्ष कब आया? पंथ निरपेक्ष कब आया? तो भैया इसको भी हमारे यहाँ बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम 1976 द्वारा लाया गया है। लाया गया, क्या कहा गया? कहा गया कि राज्य का अपना कोई धर्म नहीं होगा, राज्य का अपना कोई धर्म नहीं होगा। राज्य क्या करेगा? राज्य केवल संविधान को अपना धर्म मान लेगा, सभी धर्मों को संरक्षण देगा। अर्थात धार्मिक मामला जो है व्यक्ति का व्यक्तिगत मामला है, राज्य आएगा ही नहीं हस्तक्षेप करने कि भैया आप हिंदू बन के पूजा करें, आप मुस्लिम बन के पूजा करें, आप सिख बन के पूजा करें, आप ईसाई बन के पूजा करें।
कभी राज्य नहीं आएगा। राज्य कहता मैं आऊँगा ही नहीं। मैं कब आऊँगा? जब कोई धर्म संकट में होगा तो राज्य आकर खड़ा हो जाएगा कि कोई एक धर्म नहीं चलेगा। मैं किसी पंथ को नहीं मानता, किसी धर्म के समूह को नहीं मानता, मैं किसी एक धर्म अथवा एक पंथ में विश्वास नहीं करता। मैं एक पंथ से निरपेक्ष हूं। निरपेक्ष मतलब मैं हट गया हूं। ना तो मैं, ना तो मैं किसी धर्म को संरक्षण प्रदान कर रहा हूं, किसी विशेष पंथ या धर्म को, ना ही मैं किसी धर्म को नकार रहा हूं। अर्थात ना तो भारत एक धर्म को मान्यता देगा, ना भारत धर्म विरोधी है। तो भारत है क्या? सभी धर्मों को संरक्षण देने वाला भारत है। इसलिए राज्य का अपना कोई धर्म नहीं होगा, राज्य सभी धर्मों को संरक्षण प्रदान करेगा। इसकी पुष्टि कहाँ दिखेगी आपको? भाग तीन में दिखेगी, अनुच्छेद 25 से 28 तक में दिखेगी। व्यक्ति का व्यक्तिगत, आंतरिक व्यक्तिगत मामला है। आप अपने इष्ट से, अपने अंतर्मन से जुड़ते हैं, राज्य नहीं जोड़ता, आपके परिवार वाले भी नहीं जोड़ते। आपकी आस्था, आपके पता नहीं कब आपका कोई इष्ट ईश्वर बन जाता है और आप उसके प्रति अपनी श्रद्धा दर्शाते हैं। यह आपके आंतरिक विश्वास का मामला है, ये श्रद्धा का मामला है। इसलिए राज्य हस्तक्षेप नहीं करता। राज्य का अपना कोई धर्म नहीं है। राज्य क्या करता है? राज्य सभी धर्म को संरक्षण प्रदान करता है। फिर क्या करना है? कहा गया लोकतंत्रात्मक, डेमोक्रेट की बात की गई। लोकतंत्रात्मक भैया, भारतीय राज व्यवस्था ने जिस सिस्टम को अपनाया है, जिस तंत्र को लिया है, वो कैसा है? वो लोकतंत्र है। लोक और ये तंत्र, आप कहते हैं लोक की इंग्लिश क्या होती है? पब्लिक। पब्लिक मतलब लोग अथवा जन, और तंत्र मतलब सिस्टम। ऐसा सिस्टम जिसमें जनता की सहभागिता हो, ऐसा सिस्टम जिसमें जनता की सहभागिता हो, वो क्या कहलाता है? लोकतंत्र। लोकतंत्र होता है पब्लिक के द्वारा बनाया गया सिस्टम। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर कहते हैं कि अगर इसमें जाति को ना लिया जाए, जाति को ना लिया जाए तो लोकतंत्र से उत्तम कुछ नहीं होगा। किंतु लोकतंत्र की सबसे बड़ी बाधा है जाति का होना। लोकतंत्र की सबसे बड़ी बाधा ही हो गई है भारत में जाति का होना। और ये कहा गया है लोकतंत्र डेमोक्रेसी बना है। लोकतंत्र डेमोक्रेसी शब्द से मिलकर बना है। अब देखिए ये क्या है, डेमोक्रेसी, डेमोस और ये क्रेसी। डेमोस का मतलब जानते हैं क्या होता है? देखिए, लोकतंत्र अंग्रेजी भाषा डेमोक्रेसी से मिलकर बना है। ऐसा डेमोक्रेसी दो शब्दों से मिलकर बना है, डेमोस और क्रेसी। डेमोस का मतलब होता है जनसाधारण और क्रेसी का मतलब होता है शासन, अर्थात जनसाधारण के द्वारा किया गया शासन क्या कहलाएगा? लोकतंत्र अथवा जनतंत्र कहलाएगा, जिसको पिट्सबर्ग में, पिट्सबर्ग में पहली बार आपको याद होगा अब्राहम लिंकन ने कहा था। कहां कहा था? गेट्सबर्ग की उसमें कहा है, कहा गया कि किसका शासन है, तो कहा गया जनता का शासन है। गेट्सबर्ग में बैठकर कह रहे हैं किसका शासन है, कहा गया जनता का शासन है। फिर अब्राहम लिंकन कह रहे हैं किसके लिए शासन है, तो कहा गया जनता के लिए शासन है। फिर इन्होंने कहा कौन करेगा शासन, कहा गया जनता द्वारा किया गया शासन है। Of the people, for the people, by the people. जनता का जनता के लिए, जनता के द्वारा शासन ही क्या कहलाता है? ये कहलाता है लोगों का शासन, अर्थात डेमोक्रेट। तो भारत में ये चल रहा है कि नहीं? जनता अपनी सर्वोच्च सत्ता किसी एक को समर्पित कर देती है, कहती है कि आप हमारे जनप्रतिनिधि हैं, हमने आपको चुनकर भेजा है, लेकिन हम आपको ट्रस्टी बनाकर भेज रहे हैं, अपना मलिकाना नहीं दे रहे हैं। और ट्रस्ट हमेशा कुछ समय के लिए होता है, ट्रस्ट हमेशा कुछ समय के लिए होता है, और हम आपको पांच वर्ष के लिए अपना ट्रस्टी बनाकर दे रहे हैं। आप हमारा कल्याण कर लीजिए, क्यों? क्योंकि ये हमारा शासन है, हमने अपने लिए ये शासन बनाया और हम खुद आपको दे रहे हैं अपनी सत्ता कि हमारे लिए जाइए शासन करिए। तो ये क्या कहलाता है? डेमोक्रेट कहलाता है। अब देखिए, इसके अलावा हम लोग अब आगे के लेक्चर जो भी पढ़ेंगे, आगे के स्वरूप को उसमें देखेंगे। यानी अब तक हम लोगों ने संविधान क्या है, संविधान का भाग प्रस्तावना हो सकता है कि नहीं, प्रस्तावना में आने वाला शब्द आधारभूत ढांचा कैसे बना, इसकी बात की। फिर हमने उनमें क्या-क्या शब्द है उस पर चर्चा की है। अब इसका जो भी आगे का खंड है हम लोग कल के लेक्चर में उसको देखते हैं। इस प्रकार मैंने क्या बताया, इतनी मजबूती के साथ जो जो क्वेश्चन बन सकता है, जो जो आयोग के द्वारा बनाए गए क्वेश्चन है और जो जो महत्वपूर्ण फैक्ट है, सारे लेकर हम लोग आपके साथ हैं। तो उम्मीद यही है, आशा यही है कि आपको चीजें क्लियर भी हो रही हैं, फैक्ट समझ में आ रहा है। तो ये कहा जाए कि हमारी श्रृंखला के साथ हमेशा यूं ही बने रहे, जिससे हमें आपको लगे कि आपको कुछ नया मिला और हमें संतुष्टि हो कि हमने आपको कुछ अच्छा दिया, जिससे आपकी सफलता और भी सरल और सहज बनती जा रही है। Thank you so much, thank you all.